साडा हक ऐथे रख। बात बात पे कोई भी बात होती है तो साडा हक ऐथे रख, यही बात की जाती है। कुन फया कुन के लिए सिंगर को वुजू करना पड़ा। नरगिस फखरी की जगह कौन सी हीरोइन थी जिसे पहले कास्ट किया गया? प्रीतमपुरा को वो जो जट था वो Rockstar तो ना बन सका, लेकिन उसका ख्वाब जरूर पूरा हो गया। क्योंकि बात है कि उनकी डेथ के तीन माह के बाद ये फिल्म रिलीज।
क्योंकि वो
चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा। आपको पता है ए आर रहमान ने क्या कहा? ए आर रहमान ने कहा कि भाई अपने कंफर्ट लेवल से जरा बाहर। आज के इस Vlog में दस बातें मैं आपको बताने वाली हूँ इस फिल्म के बारे में जो यकीनन आपको जानकर हैरत होगी।
निकलो।
क्या आप जानते हैं रणबीर कपूर की मूवी Rockstar को बने हुए दस साल से ज्यादा का अरसा हो गया है? नहीं यकीन आ रहा ना भाई, दो हज़ार ग्यारह, ग्यारह नवंबर को ये फिल्म रिलीज हुई थी और अब देखें दो हज़ार बाईस चल रहा है, सो बहुत टाइम हो गया है। लेकिन कहते हैं ना कि दिल जवान रहना चाहिए, है ना। ये फिल्म आई और आते ही छा गई। बहुत ही यूनिक सी फिल्म थी, यानी कि हम जो जिस तरह की फिल्में देखते हैं Bollywood में बनती हैं उससे बहुत ही हट के इसका मौजू था। और जो इसके डायरेक्टर हैं इम्तियाज़ अली, वो हमेशा से ही मुनफरिद फिल्में बनाने के हवाले से काफ़ी फेमस रहते हैं। इस फिल्म के गाने बहुत अच्छे थे और इस फिल्म में हीरोइन जो कि पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस करवाया गया नरगिस फखरी को, आ, वो भी इसमें आई। तो ये फिल्म अपनी जगह बनाने में काफ़ी कामयाब हो गई। दो हज़ार सात में अपने करियर का आगाज़ करने वाले इम्तियाज़ अली की पहली फिल्म थी जब वी मेट। भाई किसे नहीं पसंद, भाई मेरी फेवरेट करीना कपूर थी उसमें। और इस फिल्म यानी Rockstar के लिए भी उनकी पहली चॉइस थी करीना कपूर। तो फिर करीना कपूर से नरगिस फखरी कैसे आ गई? असल में देखें, इस फिल्म के हीरो थे रणबीर कपूर और रणबीर कपूर ठहरे करीना कपूर के भाई, चचाजाद भाई। तो ज़ाहिर सी बात है, अब भाई के साथ तो रोमांटिक सीन करने से वो रही, तो फिर डिसाइड ये हुआ कि इसमें नई लड़की को इंट्रोड्यूस करवाया जाए जो कि थी नरगिस फखरी। आप जानते हैं कि वो अमरीकी मॉडल हैं और उन्हें बिल्कुल भी सिरे से हिंदी नहीं आती थी, ना urdu आती थी ना हिंदी आती थी, वो इंग्लिश में बात करती थी। तो स्पेशली फिर उनको हिंदी सिखाई गई, जितनी हद तक वो सीख सकती थी उन्होंने सीखी, उनकी काफ़ी ट्रेनिंग की गई। लेकिन जब बात आई डबिंग की, जब डिलीवरी की, डायलॉग डिलीवरी की, तो वो उस तरह से वो, आ, उनका एक्सेंट नहीं अच्छा आ रहा था। इसी वजह से फिर उनकी डबिंग करवाई गई। उनकी डबिंग जो की है वो मोना घोष सेठी ने की है, जो कि अगर आप फिल्म देखें तो आपको महसूस होगा उनकी आवाज़ उनके चेहरे के साथ जा नहीं रही। एनी how, ये एक नंबर वन इसमें फैक्ट था। ये अदाकार शम्मी कपूर जो कि रणबीर कपूर के अंकल भी हैं, उनकी ये आखिरी फिल्म थी। और, अ, ये एक ऐसी बात है कि उनकी डेथ के तीन माह के बाद ये फिल्म रिलीज़ हुई। जब फिल्म का पोस्टर तैयार किया गया तो उसमें उनकी तस्वीर भी लगाई गई और उनको ट्रिब्यूट पेश किया गया। इसमें उनका बहुत ही एक अहम किरदार था, जो कि एक म्यूज़िक टीचर हैं, उस्ताद जमील खान, उसके रूप में वो नज़र आए हैं। और बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिंग करते रहे हैं हमेशा। आप उनकी फिल्मों में देखते हो बड़े चुलबुले से, बड़े एनर्जी एनर्जेटिक से अदाकार थे, जो कि हर फिल्म में उनकी अदाकारी बड़ी कमाल होती थी। इस फिल्म में मोहम्मद रफ़ी साहब का भी गाना ये चांद सा रोशन चेहरा <laughs> जुल्फ़ों का रंग सुनहरा, वो गाना भी इसमें थोड़ा सा डाला गया। लेकिन यहाँ पे रेफरेंस ये था कि वो शर्मिला टैगोर नहीं थी, उस उनकी जगह नरगिस फखरी थी और हीरो शम्मी कपूर नहीं थे बल्कि रणबीर कपूर थे। तो ये भी एक कहानी है जो इस फिल्म के हवाले से कही जाती है। इस फिल्म की जो सबसे ख़ास बात है कि ये फिल्म रणबीर कपूर के कहने पर बनाई गई। अरे भाई, उनके कहने पे कैसे बनाई गई? असल में इस फिल्म की कहानी इम्तियाज़ अली ने जब वी मेट से भी पहले लिख कर रखी हुई थी, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर वो ये फिल्म शुरू नहीं कर सके। लेकिन रणबीर कपूर ने ये कहानी सुनी हुई थी, उनके एक दोस्त ने उनको सुनाई थी कि इस तरह से कहानी है, वो इम्तियाज़ के पास है। एक दिन जब वो दोनों मिले तो बातों ही बातों में इस फिल्म Rockstar का भी जिक्र हो गया। इस पर इम्तियाज़ अली थोड़े से हैरान हुए कि भाई आपको कैसे मालूम इस फिल्म का जिक्र आपने कैसे छेड़ दिया? तो फिर रणबीर ने बताया कि भाई एक दोस्त ने जिक्र किया था। तो वहीं से इम्तियाज़ अली को ख्याल आया कि जो उसमें जो लीड कैरेक्टर है जॉर्डन का, वो रणबीर कपूर बहुत अच्छा कर सकते हैं और उसको अगर थोड़ा सा गेटअप दिया जाए उस तरह से एक Rockstar का, तो उसमें रणबीर कपूर पूरे उतरते हैं। तो इस तरह से फिर इस फिल्म का आगाज़ हुआ। जो कॉम्पोजिशन है ए आर रहमान ने की, सारे गाने आपने देखा कि आ, उन्होंने बनाए। और अगर फिल्म के कामयाब होने में ये फिल्म की जो हाईलाइट है, अगर मैं इसे कहूँ कि इसमें म्यूज़िक का बहुत हाथ है तो ये गलत नहीं होगा। इसमें एक गाना है फिर से उड़ चला, वो गाना काफ़ी यूनिक है, यानी कि अगर आप दूसरे गाने सुने तो उनसे बहुत ही मुख्तलिफ किस्म की उसकी शायरी है और उसकी कंपोजिशन बड़ी डिफरेंट सी है। तो जब इम्तियाज़ अली ने पहली दफ़ा ये गाना लिखने के लिए कहा, इरशाद कामिल जो कि इस फिल्म के नगमा निगार भी हैं, तो वो सर पकड़ के बैठ गए, भाई ये क्या मैं इस पे ये कंपोजिशन, क्योंकि ऑलरेडी ए आर रहमान ने बना रखी थी और जैसा कि आप वो फेमस हैं अपनी पेचीदा धुनों के हवाले से, तो सर पकड़ के बैठ गए कि भाई इस पे मैं क्या लिखूं। उन्होंने अपनी तरफ से बड़ा कन्विंस करने की कोशिश की इम्तियाज़ अली को कि भाई मैं इस पे कुछ लिख दूं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि आपको वो चीज़ पसंद आएगी। लेकिन इम्तियाज़ अली इस बात पे बज़िद थे कि नहीं, मुझे इसी धुन पे आपने गाना लिख के देना है। तो जब वो गाना बना फिर से उड़ चला, आपने देखा है कि उन्होंने पूरा पूरा इंसाफ किया उस म्यूज़िक के साथ। फिल्म की कवाली आपने सुनी होगी, कुन फया कुन, बहुत ही खूबसूरत है। अगर इस सदी की बेस्ट कव्वाली में कहूँ तो गलत नहीं होगा। इस कव्वाली को रिकॉर्ड जब किया जा रहा था तो उससे पहले जो सिंगर हैं जावेद अली, उन्होंने बाकायदा पहले वुज़ू किया, क्योंकि इसमें ज़ाहिर बात है अल्लाह का कलाम है और हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है कि कलाम पढ़ने से पहले पाक साफ़ होना चाहिए। तो ए आर रहमान ने स्टूडियो के सारे दरवाजे बंद कर दिए और जावेद अली ने वुज़ू किया और उसके बाद ये कव्वाली रिकॉर्ड कराई। इस बात पे ए आर रहमान को तनकीद का निशाना बनाया गया कि भाई ये क्या तरीका है और इस तरह से किया जा रहा है और मुस्लिम हिंदू वो जो लड़ाई एक होती है वो शुरू हो गई। तो इस पे उनकी जस्टिफिकेशन ये थी, एक गाना अगर आपको याद हो, एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा, कुमार सानू ने गाया था, उस पे कुमार सानू साहब बगैर मुंह हाथ धोए ही आ गए। तो जो उसके कंपोजर थे, म्यूजिक डायरेक्टर थे आर डी बर्मन, उन्होंने काफ़ी एतराज़ किया कि भाई ये क्या तरीका है, तुम मुंह हाथ धोए बगैर आ गए हो, मैं एक रोमांटिक गाना शूट करने लगा हूँ, रिकॉर्ड करने लगा हूँ, तो इसमें फील कैसे आएगी। <laughs> तो ये उन्होंने ये बात को उसकी जस्टिफिकेशन ऐसे दी। इस फिल्म में चूंकि रणबीर कपूर का जो रोल है वो एक Rockstar का था, तो जाहिर बात है Rockstar क्या करता है, अरे भाई गाना गाता है, गिटार प्ले करता है। तो इसके लिए बाकायदा रणबीर कपूर ने गिटारिंग सीखी, यानी कि गिटार बजाना सीखा। और बल्कि ये भी सुनने में आया है कि जो उसमें फिल्म के दौरान कॉन्सर्ट्स होते थे, जो एक पूरा एक शो सजाया जाता था, उसमें रणबीर कपूर ने बाकायदा गिटार प्ले किया, लोगों ने इसे पसंद भी किया, यानी कि फिल्म के ख़त्म होने तक वो एक अच्छे खासे गिटारिस्ट भी बन चुके थे। दिलीप कुमार साहब ने भी कोहे नूर फिल्म के लिए 1960 में जो बनी थी सितार बजाना सीखा था। तो देखा जाए रणबीर कपूर ने उनके नक्शे कदम पे चलते हुए वही तरकीब लड़ाई जो कि काम भी आई। इस फिल्म का जो किरदार है, मेन किरदार जॉर्डन, उसके हवाले से काफ़ी बातें फेमस हुई कि ये एक रियल life story थी, हालांकि ऐसा नहीं था। इम्तियाज़ अली के एक जट फ्रेंड थे जो कि किसी हद तक उसकी कह सकते हैं रिजेम्बलेंस थी इस कैरेक्टर के साथ, लेकिन अगर ये कहा जाए कि ये बिल्कुल वही हकीकी कहानी थी तो ये गलत होगा। प्रीतमपुरा को वो जो जट था वो Rockstar तो ना बन सका, लेकिन उसका ख्वाब ज़रूर पूरा हो गया क्योंकि वो इस फिल्म में इंस्पिरेशन ज़रूर बन गया इम्तियाज़ अली की। होंगे रणबीर कपूर का गेटअप काफ़ी डिफरेंट था। कुछ लोग उसको कहते थे चे ग्वारा से भी मिलते हैं, इनकलाबी, रेवोल्यूशनरी, बड़ा बागी टाइप सा कैरेक्टर। लेकिन इसके पीछे अगर हम जानने की कोशिश करें कि उन्होंने किसको कॉपी किया है, तो अमेरिका के एक फेमस गुलकार थे जिम मॉरिसन, उनको कॉपी किया गया था रणबीर कपूर ने। बिल्कुल कॉपी नहीं, इंस्पिरेशन मैं कह सकती हूँ, बिल्कुल वैसा तो नहीं। वो सिंगर भी थे और गिटार भी प्ले करते थे। महसूस होगा कि रणबीर कपूर ने इंस्पिरेशन ली है। अच्छा, जब इस तरह की फिल्म बनती है ना जिसमें आपको दिखाना है कि एक सिंगर है और उसकी लाइफ पे स्टोरी है, तो फिर आप डिफरेंट आवाज़ों का इस्तेमाल नहीं कर सकते, एक ही आवाज़ के साथ आपको चलना पड़ता है।
और क्योंकि रणबीर कपूर की जो पर्सनालिटी काफ़ी यूथफुल है, तब तो थी, अब तो दस साल खैर हो गए, अब तो खैर उनको भी <laughs> एज नज़र आना शुरू हो गई है, ज़ाहिर बात है, इट्स पार्ट ऑफ लाइफ, हर किसी ने बूढ़ा होना होता है। चुनाव किया गया मोहित चौहान, जो कि जिनकी आवाज़ बिल्कुल ऐसे लगता है कि रणबीर कपूर ही गा रहे हैं। कुल नौ गीत थे, नाइन Songs थे जो कि उन्होंने रणबीर कपूर के लिए इस फिल्म में गाए। एक गाना इसमें बड़ा ही डिफरेंट सा था, साडा हक ऐथे रख, <laughs> जो कि अब बात बात पे कोई भी बात होती है तो साडा हक ऐथे रख, यही बात की जाती है। तो ये जब गाना ए आर रहमान ने कहा मोहित चौहान को गाने के लिए, तो मोहित चौहान थोड़े से ना नर्वस हो रहे थे कि भाई मेरा स्केल इतना ऊंचा नहीं है, मैं लो स्केल पे गाता हूँ। आपको पता है ए आर रहमान ने क्या कहा? ए आर रहमान ने कहा कि भाई अपने कंफर्ट लेवल से ज़रा बाहर निकलो, ये करना पड़ेगा। तो यानी कि उन्होंने ज़बरदस्ती उनको मोटिवेट किया कि भाई तुम्हें ही गाना है, तुमने ही करना है। तो पहली दफ़ा उन्होंने ये गाना थोड़े हाई स्केल पे गाया और आपने देखा कि ये गाना फिल्म का हाईलाइट सॉन्ग है। इस फिल्म को नेशनल अवार्ड क्यों नहीं मिल सका? यानी कि ये फिल्म जो कि इंटरनेशनली कई मेलों पे लग चुकी है, कई फेस्टिवल में जा चुकी है और इससे बहुत ज़्यादा कामयाबी भी मिली, क्या वजह थी ये फिल्म नेशनल अवार्ड के लिए नहीं गई? भाई इसमें मैं ये कहूँगी कि इम्तियाज़ अली की सुस्ती थी, क्योंकि उन्होंने इस फिल्म को नॉमिनेशन के लिए भेजा ही नहीं। कैसी बात है, मतलब हैरत की बात है कि आपको सबमिट भी करवाना होता है। I am hundred percent sure अगर वो ये चीज़ कर लेते तो इस वक्त रणबीर कपूर, ए आर रहमान और इरशाद कामिल, जिन्होंने इस फिल्म के गाने लिखे थे, उनको लाजमी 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 अवार्ड्स मिलने ही मिलने थे। आई होप आपको ये facts इंटरेस्टिंग लगे होंगे। इंशाल्लाह इसी तरह किसी अगले Vlog में आपसे मुलाकात होगी। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।